Shah Rukh Khan और Tom Cruise, तुम सोचोगे ये क्या कंपैरिजन हो रहा है, बट सच ये है कि Shah Rukh Khan को तुम बॉलीवुड में किसी से कंपेयर कर नहीं सकते हो, तो इसलिए हम कंपैरिजन करेंगे Shah Rukh Khan आर्ग्यूबली बॉलीवुड इंडिया के सबसे बड़े स्टार और Tom Cruise आर्ग्यूबली दुनिया के सबसे बड़े मूवी स्टार। इस वीडियो के खत्म होने तक तुम्हें पता चल जाएगा कि कौन बेटर एक्टर है, कौन बेटर बिजनेसमैन है, कौन ज्यादा बड़ा superstar है। Let's begin. इस वीडियो को बनाने का आइडिया भी मेरे को तब आया जब मैंने एक रैंडम भाई साहब की ट्वीट देखी जिन्होंने Shah Rukh Khan को इंडिया का Tom Cruise बोला था और बोला था कि बॉलीवुड को सेव कर लिया है पठान ने। अब जनरली तुम सोचोगे कि हाँ ठीक है, बॉलीवुड को सेव किया है पठान ने, पर गलती उन भाई साहब ने ये करी कि उन्होंने उनको इंडिया का Tom Cruise बोल दिया। उसके बाद तुम रिस्पॉन्सेज खुद ही पढ़ सकते हो ट्विटर पे, लोग कह रहे हैं कि SRK किंग है, Tom Cruise कौन है SRK के सामने। एक भाई साहब ने तो Tom Cruise को यूएसए का अक्षय कुमार तक बोल दिया था। बट ट्विटर पर लड़ाइयों से बढ़ के कुछ फैक्ट्स जिन पे हम इन सारे superstar को एनालाइज करेंगे, नेमली उनकी Movies, Movies की परफॉर्मेंसेस, एक्टिंग प्रोवेस, उनके बिजनेसेस, Fans का प्यार, उनकी फॉलोइंग, Cultural Impact, ये सारी चीजें। Movies में Tom Cruise की सबसे पहली मूवी आई थी 1981 में, एक ड्रामा था, रोमांटिक ड्रामा, जिसका नाम था एंडलेस लव। Shah Rukh Khan की पहली मूवी आई थी 1992 में कॉल्ड दीवाना। Tom Cruise की पिक्चर का बजट था 9.4 मिलियन, Shah Rukh Khan की पिक्चर का बजट था सिर्फ 2.5 करोड़ के आसपास। क्योंकि डॉलर और रुपीस में कंपैरिजन नहीं कर सकते तो हम परसेंटेज ऑफ रिटर्न में कंपैरिजन करेंगे। Tom Cruise की पहली पिक्चर ने कमाई थे 32.4 million, which gives them a return of 334%। But Shah Rukh Khan की मूवी ने कमाए थे 14 करोड़ रुपए, which gives his debut movie a return of 634%। यहाँ पे तो थोड़ा डिफरेंस हॉलीवुड और बॉलीवुड में देखने को मिलेगा, ना सिर्फ Tom Cruise और Shah Rukh Khan में, क्योंकि Shah Rukh Khan ने भले ही 108 Movies करी हैं, Tom Cruise ने 74 करी हैं। Tom Cruise की Movies का world wide collection is around 8.5 billion dollar. वहीं Shah Rukh Khan का all time box office is around 256 million, जहां पे उनकी हाईएस्ट ग्रॉसिंग मूवी है पठान, जो डॉलर्स में 65 मिलियन के आसपास कमाई, और Tom Cruise की टॉप गन मैवरिक ने 1.5 बिलियन के आसपास की कमाई करी। इनफैक्ट Tom Cruise की लोएस्ट ग्रॉसिंग मूवी 1985 में आई थी, जिसने 15 मिलियन कमाए थे। एंड Shah Rukh Khan ने अपने करियर में बहुत सारी फ्लॉप्स दी हैं। Clearly number of hit versus miss में मूवी की कमाई के चक्कर में Tom Cruise बहुत आगे है Shah Rukh Khan से। तो technically purely from a movie business perspective ये पॉइंट Tom Cruise को जाता है। बट एक असली superstar का काम सिर्फ उसकी Movies नहीं होता है, उसकी ओवरऑल प्रेजेंस होता है। तो अगर हम ओवरऑल प्रेजेंस में इन दोनों की Net Worth कंपेयर करें तो Shah Rukh Khan की Net Worth ऑलमोस्ट 800 मिलियन डॉलर है एंड वो वर्ल्ड के टॉप रिचेस्ट एक्टर में सेकंड थर्ड नंबर के बीच में घूमते रहते हैं। वहीं Tom Cruise की पिक्चरों ने भले ही 8.5 बिलियन कमाए हो, बट Tom Cruise की खुद की Net Worth कुछ 600 मिलियन डॉलर ही है। इनफैक्ट यहाँ पे बिजनेस का ही बहुत बड़ा रोल है, जहाँ पे Shah Rukh Khan की कंपनी रेड चिलीज एंटरटेनमेंट, जो दुनिया भर में काफी क्वालिटी वीएफएक्स करती है, इंडिया में बेस होकर अपनी अपनी पिक्चर्स भी बनाते हैं। शाहरुख के बिजनेसेस में उनकी क्रिकेट टीम्स हैं और बहुत सारे इन्वेस्टमेंट है। वहीं Tom Cruise का सबसे प्रोमिनेंट बिजनेस है उनकी क्रूज वैगनर प्रोडक्शन, जिसने वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस में 3 बिलियन डॉलर की कमाई करी है। तो बिजनेस को कंपेयर करना है तो इनकी Net Worth को कंपेयर करो एंड Shah Rukh Khan यहाँ पे जीत जाते हैं। बट एक superstar सिर्फ पैसों से और कमाई से नहीं बनता है, वो एक्चुअली बनता है अपने इन्फ्लुएंस से और Cultural Impact से। बात करते हैं पहले Shah Rukh Khan के Cultural Impact की। Shah Rukh Khan has had a massive cultural impact. उनका जो डीडीएलजे वाला पोज है ना, 1995 में जो आया था, एंड उसकी इतनी ज्यादा कल्चरल सिग्निफिकेंस है कि इवन टू दिस डे 28 साल बाद भी हम देखते हैं Shah Rukh Khan को उसको रिक्रिएट करते हुए, बहुत सारे एक्टर्स को, बहुत सारी Movies में उस इकलौते पोज का Cultural Impact मे बी Tom Cruise के पूरे करियर से ज़्यादा है। वहीं Tom Cruise फेमस तो है, पर Tom Cruise का जो सबसे बड़ा क्लेम टू फेम आज की तारीख में है वो ये है कि Tom Cruise 60 साल की उम्र में भी अपने स्टंट्स खुद करते हैं। He is committed to its art and crafting the best movie experience for the end viewer, which is a great thing. But Tom Cruise is probably famous just for his stunts. वहीं Shah Rukh Khan का Cultural Impact उनके मूवी के पोस्ट से, उनकी मूवी की एक्टिंग से, उनके करिश्मा पे जाता है, उनके सुपर स्टारडम पे जाता है। बाकी सारे एक्टर्स इंडस्ट्री के जो इंडस्ट्री में नहीं है लोग उनके बारे में कैसे बात करते हैं। जस्ट द sheer fact कि हर साल शाहरुख के बर्थडे पे इतनी भीड़ उनको सिर्फ एक झलक देखने के लिए आ जाती है, वो दिखा देता है कि शाहरुख का Cultural Impact कितना ज्यादा है Tom Cruise से। Just by the sheer impact in the cultural side guys, तुम कंपेयर ही नहीं कर सकते कि Shah Rukh Khan और Tom Cruise कहाँ स्टैंड करते हैं। एंड ये उनके Social Media फॉलोइंग भी दिखता है। ट्विटर पे Shah Rukh Khan के Tom Cruise से 36 मिलियन ज्यादा फॉलोअर्स हैं, Instagram पे कुछ 30 मिलियन ज्यादा फॉलोअर्स हैं। एंड शाहरुख की फॉलोइंग ऐसा नहीं है कि इंडिया में बहुत सारे लोग हैं तो शाहरुख की फॉलोइंग बहुत ज्यादा होगी। Shahrukh following actually goes beyond India into overseas countries. He is often seen with the top figures of other nations and it surely contributes to his heightened following on the internet. And Tom Cruise भले ही Social Media पे शाहरुख वाले नंबर्स में बहुत नीचे रह जाते हो, but he has a global liking towards himself. कोई Tom Cruise को ना पसंद नहीं करता है, पर कोई Tom Cruise को Shah Rukh Khan जितना पसंद भी नहीं करता। एंड बहुत सारे वो लोग बोलेंगे कि यार Tom Cruise को कितने सारे देशों में लोग जानते हैं। उसका सिंपल सा कंपैरिजन ये है कि जितने उन देशों में लोग नहीं है ना, उससे ज़्यादा लोग क्या पता Shah Rukh Khan को बर्थडे विश के लिए देखने के लिए उसके घर के बाहर खड़े हो जाते होंगे। I know थोड़ा हाइपरबॉलिक है, बट अगर तुम पॉपुलेशन या फिर नंबर ऑफ पीपल को ही कंपेयर करो तो शाहरुख की following just in terms of the potential audience that he has is much more than the English speaking crowd that Tom Cruise caters to. And इस प्यार का कारण उनका प्रोफेशनल करियर भी बहुत ज्यादा है। In fact when both of these guys, Shah Rukh and Tom Cruise, started their career, they both started in the roles of tender little romantic boys और romantic lead seeking love. Shah Rukh Khan ने दीवाना में वो करा था, उनके बाद Shah Rukh Khan की काफी सारी पिक्चरों में उन्होंने वैसा ही रोल किया। Tom Cruise also has a similar real life story where he starts off his career with an insignificant side role given a romantic drama Endless Love. But जैसे जैसे Shah Rukh Khan का फिल्म करियर आगे बढ़ता गया, he started getting more mature roles in his movies and a lot more movies started riding on Shah Rukh Khan as the lead actor. Similarly, Tom Cruise also started getting a lot of attention, but it was not until Mission Impossible, which is 15 years into his career, कि Tom Cruise actually became a breakout star. वहीं शाहरुख ने अपने करियर के 5 से 7 सालों के बीच में ही बहुत बड़ी हिट्स देनी शुरू कर दी थी। पर शाहरुख के ऊपर उनके इनिशियल स्टेजेस में जो प्रोड्यूसर्स ने भरोसा और ऑडियंस ने प्यार दिया ना, उसने शाहरुख को वो फ्यूल दे दिया जो उनको करना था, which is becoming the king of Bollywood, and he did that. But Tom Cruise को अगर तुम कंपेयर करो तो उनके प्रोफेशनल करियर में जब से मिशन इम्पॉसिबल हिट हुई है, we never really have seen Tom Cruise do acting.
उनकी सारी पिक्चरों में ही almost always plays the lead macho man and nothing else. Tom Cruise की रियल लाइफ भले ही आइकॉनिक है, but it's also very bland and I can't help but criticise. अब कंपेयर करो तुम Shah Rukh Khan से, Shah Rukh Khan ने अच्छी एक्टिंग भी करी है, Shah Rukh Khan ने अच्छा एक्शन भी करा है, Shah Rukh Khan ने अच्छा विलन भी प्ले करा है, Shah Rukh Khan ने अच्छा साइड कैरेक्टर भी प्ले करा है। तो just by the sheer capacity of the acting that Shah Rukh Khan does and the charm that he conveys, charm में वैसे Shah Rukh Khan और Tom Cruise दोनों को मैं बराबर ही रखूंगा, बट उसके बियॉन्ड जो Shah Rukh Khan करते हैं उसका कंपैरिजन Tom Cruise के प्रोफेशनल Acting Career में आई डोंट थिंक है। तो ये पॉइंट Shah Rukh Khan को। एंड अगर तुम्हें इस सवाल का जवाब चाहिए ना कि कौन ज़्यादा बड़ा superstar है, तो तुम्हें बस इस चीज़ पर जाना है कि उनकी ऑडियंस, उनके Fans उनको क्या बुलाते हैं। Shah Rukh Khan को दर्जा दिया जाता है किंग ऑफ बॉलीवुड, बादशाह का। एंड Tom Cruise के लिए मेरे दिमाग में क्या, मेरे को इंटरनेट पर ढूंढने के बाद भी कोई ऐसा निकनेम नहीं मिला जो उनके पूरे करियर को समराइज कर दे। इनफैक्ट अभी मैं फोर्ब्स का एक आर्टिकल पढ़ रहा था जहां पे फोर्ब्स कहता है Shah Rukh Khan का the biggest movie star in the world. उसकी तीसरी लाइन में लिटरली लिखा है कि in 2014 Shah Rukh Khan was making more money than Tom Cruise. And जिस हिसाब से Shah Rukh Khan की करियर की ट्रैजेक्टरी चल रही है ना, वो टाइम दूर नहीं है जब Shah Rukh Khan लिटरली एक ऐसी पिक्चर बनाएंगे जो पूरी दुनिया की अटेंशन ग्रैब कर लेगी, जैसे आर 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 ने किया। I would not be surprise अगर Shah Rukh Khan अपने करियर में ये लास्ट एक माइलस्टोन जो उनका बचा है, उन्होंने बोला भी था इस आर्टिकल में, वो अचीव कर लेते हैं। बट कहानी का तात्पर्य बहुत सिंपल है, दोनों अपने आप में बहुत ही गजब एक्टर्स हैं, बहुत ही बड़े superstars हैं। इस वीडियो का पर्पस बस थोड़ा फन करना था, एक पर्सपेक्टिव देना था कि अगर तुमको लगता है कि Tom Cruise ज़्यादा बड़ा superstar है तो तुम्हारे को शायद इससे थोड़ा रियलिटी चेक मिला होगा। एंड मेरे को थोड़ा बुरा सा लगा था यार कि जब बोला कि उस रैंडम इंसान ने कि Shah Rukh Khan इंडिया का Tom Cruise है, जबकि रियलिटी में दोनों आपस में बराबर ही नहीं हो सकता, Shah Rukh Khan ज़्यादा ऊपर ही हो। बट वीडियो के एंड में Shah Rukh Khan को सपोर्ट करने वाले लोग नीचे कॉमेंट करें, Tom Cruise को सपोर्ट करने वाले नीचे कॉमेंट में जाके लड़ें। एंड सच्चे प्यार को मानने वालों के लिए बस एक ये पॉइंट है कि Shah Rukh Khan की आज तक कभी डिवोर्स नहीं हुआ है और Tom Cruise के 3 डिवोर्स हो चुके हैं। तो हो सकता है इसीलिए Tom Cruise को पिक्चर ऐसी बड़ी बड़ी बनाने पड़े ताकि वो अपनी जो एलिमनी देते हैं वो देते रहें टाइम से। But again that is just a joke. ऐसे पॉप कल्चर एनालिसिस के लिए फॉलो करो और, और पुरानी वीडियो जाकर चेकआउट करो तो बड़ा मजा आएगा। Next one, good bye.